नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। तीसरी बार देश का पीएम बनते ही पीएम मोदी पूरी तरह से एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ विदेश मंत्री S Jaishankar ने भी कुछ ऐसा किया है जिसके बाद चीन की रातों की नींद हराम होने वाली है, क्योंकि अगर चीन को ये लग रहा था कि उसको उसकी भाषा में जवाब देना भारत को नहीं आता है, तो अब उसकी ये गलतफहमी भी दूर होने जा रही है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi तीसरी बार कुर्सी संभालते ही एक्शन में आ गए। उनके अलावा अन्य मंत्रियों ने भी काम करना शुरू कर दिया है। मोदी सरकार पर पिछले 10 सालों से यह आरोप लगता आ रहा है कि ये सरकार सिर्फ पाकिस्तान को ही लाल आंख दिखा सकती है, उसी के खिलाफ कड़े एक्शन लेती है, जबकि पड़ोसी और ताकतवर देश चीन के खिलाफ इनके मुंह से एक शब्द भी नहीं निकलता। पीएम मोदी तो चीन का नाम भी नहीं लेते, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि पीएम मोदी अपने तीसरे कार्यकाल में चीन को सबक सिखाने का मन बनाकर आए हैं। शपथ ग्रहण के दूसरे दिन ही उन्होंने बड़ा फैसला लेते हुए ऐलान किया है कि चीन से बदला लिया जाएगा। अप्रैल में चीन ने arunachal pradesh की 30 जगहों के नाम बदले थे, जिस पर भारत ने कड़ी आपत्ति जताई थी। अब भारत भी तिब्बत में 30 स्थानों का नाम बदलेगा। पीएम मोदी के नेतृत्व वाली नई सरकार ने तिब्बत में 30 स्थानों के नाम बदलने वाले प्रस्ताव को मंजूरी भी दे दी है। नाम में बदलाव तिब्बत की संरचना और इतिहास को ध्यान में रखकर तय किए जाएंगे। बदले हुए नाम भारतीय सेना जारी करेगी और नक्शा में भी नामों को बदला जाएगा। जी हां, भारत ने arunachal pradesh में जगहों के नाम बदलने के चीनी कदम का जवाब देने के लिए जैसे को तैसा अभियान चलाया है। यानी भारत भी तिब्बत के 30 जगहों के नाम बदल देगा। चीन की तरफ से भारतीय क्षेत्रों के नाम बदलने को लेकर नई दिल्ली को शक है कि बीजिंग ने पूर्वोत्तर भारत के सबसे बड़े राज्य arunachal pradesh पर अपनी मजबूत दावेदारी दिखाने के लिए ऐसा किया है। दरअसल भारतीय सेना का सूचना युद्ध प्रभाग इस अभियान का नेतृत्व कर रहा है, जिसे कोलकाता में मौजूद ब्रिटिश कालीन एशियाई सोसाइटी जैसे प्रतिष्ठित अनुसंधान संस्थानों का पूरा सपोर्ट मिला है। सेना ने अपने लोगों के साथ प्रसारित विस्तृत ट्वीट से में arunachal pradesh के 7 स्थानों के नाम बदलने को चुनौती दी है और चीन की तरफ से जिन 30 स्थानों के नाम बदले गए उनके विरोध की कोशिश भी कर रही है। अब उन्होंने तिब्बत के 30 स्थानों की एक सूची को भी अंतिम रूप दे दिया है और ऐतिहासिक अभिलेखों से भारतीय भाषा में उनके प्राचीन नामों को दोबारा पाने की कोशिश कर रही है। यह भारत के arunachal pradesh राज्य और विवादित सीमा के अन्य हिस्सों पर चीनी दावों के खिलाफ एक मजबूत जवाबी आख्यान प्रस्तुत करने के वैश्विक अभियान का हिस्सा है। अब चूंकि केंद्र में नई सरकार का गठन हो गया है और प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में NDA सरकार ने अपना कार्यभार संभाल लिया है, इसलिए चीन के स्वतंत्र क्षेत्र में तिब्बत के स्थानों का नाम बदलने का इस्तेमाल arunachal pradesh पर चीनी दावों को खत्म करने के लिए बदले के तौर पर किया जाएगा। सैन्य अधिकारियों ने नाम ना बताने की शर्त पर कहा कि नए नाम व्यापक ऐतिहासिक शोध के आधार पर रखे जाएंगे।
पूर्व खुफिया ब्यूरो के अधिकारी वीनू घोष, जिन्होंने वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सालों काम किया है और जिन्हें पर्वतारोहण में भी दिलचस्पी है, उनका कहना है कि जब भी ऐसा होगा यह भारत की तरफ से तिब्बत के सवाल को फिर से उठाने की तरह होगा। जब से बीजिंग ने तिब्बत पर जबरन कब्जा किया है तब से भारत ने इसे चीनी हिस्सा माना है, लेकिन अब मोदी सरकार चीनी मानचित्रण और नामकरण संबंधी आक्रामकताओं को कम करने के लिए अपना रुख बदलने को तैयार है। वहीं भारतीय सेना ने हाल के हफ्तों में इन विवादित सीमावर्ती क्षेत्रों में मीडिया के कई दौरे आयोजित करवाए हैं और मीडिया को उन स्थानीय लोगों से बात करने का मौका भी दिया है जो चीनी दावों का कड़ा विरोध करते हुए कहते हैं कि वे हमेशा से भारत का हिस्सा थे। नाम का खुलासा नहीं करने की शर्त पर इस अभियान से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि भारत का अंतिम लक्ष्य क्षेत्रीय और वैश्विक मीडिया के माध्यम से विवादित सीमा पर भारत के जवाबी आख्यान को आगे बढ़ाना है, जो ठोस ऐतिहासिक शोध और स्थानीय निवासियों के जनमत पर आधारित है। गौरतलब है कि इसी साल कुछ समय पूर्व अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा जताने के लिए चीन ने इस राज्य में एलएसी के पास 30 स्थानों का नाम बदल दिया। हांगकांग में मौजूद एक दैनिक के मुताबिक प्रशासनिक प्रभागों की स्थापना और नामकरण के लिए जिम्मेदार चीनी असैन्य मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में मानकीकृत भौगोलिक नामों की चौथी सूची जारी की, जिसे बीजिंग जोंगनान कहता है। यह चौथी बार है जब चीन ने अरुणाचल प्रदेश के स्थानों का एक तरफा नामकरण किया है। इससे पहले उसने ऐसा साल 2017, 2021 और 2023 में किया था। चीन की तरफ से नाम बदले गए जगहों की सूची में 11 आवासीय क्षेत्र, 12 पर्वतीय, 4 नदियां, एक झील, एक पहाड़ी दर्रा और एक भूखंड है। इन नामों में चीनी, तिब्बती और पिनयिन अक्षर है, जो मंदारिन चीनी का रोमन वर्णमाला संस्करण है। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने मंत्रालय के बयान को बताया कि जो कहता है कि भौगोलिक नामों के प्रबंधन पर राज्य परिषद यानी कि चीनी मंत्रिमंडल के प्रासंगिक प्रावधानों के मुताबिक हमने संबंधित विभागों के साथ मिलकर चीन के जोंगनान में कुछ भौगोलिक नामों को मानकीकृत किया है। बीजिंग ने साल 2017 में अरुणाचल प्रदेश के 6 जगहों के कथित मानकीकृत नामों की पहली सूची जारी की थी। फिर साल 2021 में 15 स्थानों की दूसरी सूची जारी की और उसके बाद साल 2023 में 11 स्थानों के नामों की एक और सूची जारी कर दी। भारत ने अरुणाचल प्रदेश में स्थानों का नाम बदलने के चीनी कदम को बार-बार खारिज करते हुए कहा कि अरुणाचल भारत का अभिन्न अंग है और मनगढ़ंत नाम रखने से यह वास्तविकता नहीं बदल जाती। साल 2023 में तत्कालीन विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि हमने ऐसी रिपोर्ट देखी है, यह पहली बार नहीं है जब चीन ने ऐसा प्रयास किया हो, हम इसे सिरे से खारिज करते हैं। उन्होंने कहा कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न और अविभाज्य अंग था और रहेगा। मनगढ़ंत नाम रखने की कोशिश इस सच्चाई को नहीं बदल पाएगी। अरुणाचल प्रदेश पर अपने दावों को पुष्ट करने के लिए चीनी बयानों की शुरुआत प्रधानमंत्री Narendra Modi की अरुणाचल प्रदेश यात्रा पर भारत के समक्ष कूटनीति विरोध दर्ज करने से हुई, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने अरुणाचल प्रदेश में तेरह हजार फुट की ऊंचाई पर निर्मित सेला सुरंग को राष्ट्र को समर्पित किया। विदेश मंत्री S Jaishankar ने 23 मार्च को अरुणाचल प्रदेश पर चीन के बार-बार के दावों को हास्यास्पद बताते हुए कहा कि यह सीमावर्ती राज्य भारत का स्वाभाविक हिस्सा है। उन्होंने सिंगापुर राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित दक्षिण एशियाई अध्ययन संस्थान में व्याख्यान देने के बाद अरुणाचल मुद्दे पर पूछे गए एक सवाल में जवाब में कहा कि यह कोई नया मुद्दा नहीं है। चीन के ये दावे शुरू से ही हास्यास्पद रहे हैं और आज भी हैं। इसलिए मुझे लगता है कि इस मामले में हम हमेशा से बहुत स्पष्ट और तार्किक रहे हैं। यह सीमा पर चल रही चर्चाओं का हिस्सा बनेगा। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि भारत ने चीन को उसकी भाषा में जवाब देने का मन बना लिया है और जैसे को तैसे की रणनीति अपनाते हुए नाम बदलने के लिए अभियान में शामिल हो गया है। चीन के बार-बार के दावों के बावजूद भारत ने लगातार अरुणाचल प्रदेश को देश का अभिन्न अंग और अविभाज्य बताया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि मनगढ़ंत नाम रखने से यह वास्तविकता नहीं बदल जाती। भारत की ओर से यह कड़ी प्रतिक्रिया ऐसे समय में आई है जब दक्षिण चीन सागर जैसे क्षेत्रों में चीन की विस्तारवादी नीतियों को वैश्विक अस्वीकृति मिली है। जयशंकर ने पदभार ग्रहण करने के बाद कहा कि जहां तक पाकिस्तान और चीन का सवाल है, उन देशों के साथ हमारे संबंध अलग है और वहां की समस्याएं भी अलग है। चीन के मामले में हमारा ध्यान सीमा मुद्दों का समाधान खोजने पर होगा और पाकिस्तान के साथ हम वर्षों पुराने सीमा पर आतंकवाद के मुद्दों का समाधान खोजना चाहेंगे। नाम बदलने के पीछे चीन का क्या दावा है? दरअसल चीन ने कभी अरुणाचल प्रदेश को भारत के राज्य के तौर पर मान्यता नहीं दी। वह अरुणाचल को दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा बताता है। उसका आरोप है कि भारत ने उसके तिब्बती इलाके पर कब्जा करके उसे अरुणाचल प्रदेश बना दिया है। चीन अरुणाचल के इलाकों के नाम क्यों बदलता है, इसका अंदाजा वहां के एक रिसर्चर के बयान से लगाया जा सकता है। 2015 में Chinese academy of social science के रिसर्चर झोंग योंगपान ने ग्लोबल टाइम्स को कहा था कि जिन जगहों के नाम बदले गए वो कई सौ सालों से हैं। चीन का इन जगहों का नाम बदलना बिल्कुल जायज है। पुराने समय में जोंगनान चीन में अरुणाचल को दे दिया के इलाकों के नाम केंद्रीय या स्थानीय सरकारें ही रखती थी। इसके अलावा इलाके के जातीय समुदाय जैसे तिब्बती, लाहोबा, मोबा भी अपने अनुसार जगहों के नाम बदलते रहते थे। जब जैंग नेम पर भारत ने गैर कानूनी तरीके से कब्जा जमाया तो वहां की सरकार ने गैर कानूनी तरीके से जगहों के नाम भी बदल दिए। यानी कुल मिलाकर अब ड्रैगन को उसी की भाषा में जवाब देने का मन पूरी तरह से भारत ने बना लिया है। अब देखना होगा कि अगला कदम क्या होता है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।